अब इस चैप्टर में एक नई हेडिंग लगाओ आप, some useful compounds in everyday life, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आना तय है, फिक्स है। यानी कि दैनिक जीवन में उपयोगी यौगिक कौन कौन से हैं। फर्स्ट है सोडियम क्लोराइड, NaCl। सुना भी होगा, नमक जो अपन खाने में यूज करते हैं नमक, उसको NaCl बोलते हैं, कॉमन सॉल्ट, ठीक है, यानी कि सोडियम क्लोराइड। तो देखो सोडियम क्लोराइड की पहली बात यह है कि इसे साधारण नमक कहते हैं, it is called common salt. दूसरा, ये प्रबल अम्ल व प्रबल क्षार का लवण होता है, it is salt of strong acid and strong base. बिल्कुल मैंने आपको लिखवा रखा है, जहां पर अपने स्ट्रॉन्ग एसिड यानी कि प्रबल अम्ल और स्ट्रॉन्ग बेस यानी कि प्रबल क्षार की जो मैंने लिस्ट बनवाई थी उसके अंदर आपको NaOH भी, सॉरी Nacl भी मिल जाएगा, सही बात है ना, ठीक है। तो उनका ये एक, अ, सॉल्ट का है। दूसरी बात, इसकी पीएच 7 होती है। मेरी बात बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से कुछ भी आ सकता है, fill up match the following, कुछ भी क्वेश्चन आ जाता है कि बताओ सोडियम क्लोराइड यानी NaCl की पीएच कितनी होती है। तो इसकी पीएच 7 होती है और मैंने आपको Ph स्केल दुनिया का सबसे आसान तरीका बता दिया, कोई नहीं बताएगा अभी तक आपको। उस पीएच के अंदर ये बताया था कि जिसकी पीएच 7 होती है वो नेचर में न्यूट्रल होता है, मतलब वो उदासीन होता है, ठीक है, वेरी गुड। यानी कि इसकी पीएच 7 होने के कारण ये उदासीन प्रकृति का होता है। Due to 7 pH its nature is neutral. फिर सोडियम क्लोराइड बंद, अब यहाँ से क्वेश्चन भी आता है, अलग से क्वेश्चन आता है छोटा सा, कि सोडियम क्लोराइड को प्राप्त कैसे किया जाता है, मतलब जो NaCl है उसको अपन कैसे निकालते हैं। तो आप लिखेंगे कि sodium chloride is prepared by drying, यानी सुखाने पर सॉल्टी वाटर या फिर ओशियन वाटर को, ठीक है। यानी कि सोडियम क्लोराइड को व्यापारिक तौर पर समुद्र जल या खारे पानी को सूखा कर, यानी सूखा कर मतलब धूप से सनलाइट से सूखने के बाद इसको प्राप्त किया जाता है, ठीक है। खूब सारी सॉल्ट की देखिए कि अपने फुलेरा के अंदर भी है, सॉरी वो सांभर के अंदर भी आपको नमक मिल जाएगा खाने के सांभर, ठीक है। वो इस तरीके के उसमें कुछ, अ, समझने के लिए, हालांकि आपको सांभर के नमक की एग्जाम्पल नहीं लिखना है, मैं तो बता रहा हूँ आपको। इसके बाद में इसके कुछ गुण होते हैं, मतलब प्रॉपर्टीज़। प्रॉपर्टीज़ क्या है कि यह श्वेत ठोस पदार्थ होता है, it is white solid substance. देखा होगा आपने, वाइट होता है और थोड़ा सॉलिड भी होता है। इसका गलनांक उच्च एक उच्च यानी कि 1081 केल्विन होता है। इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो इज हाई, कितना 1081 केल्विन, याद रखना ना। और जल में अत्यधिक विलय हो जाता है, पानी में बहुत जल्दी हाईली सोल्यूबल है, it is highly soluble in water. आपने देखा होगा पानी में नमक बहुत जल्दी घुल जाता है, तो हाईली सोल्यूबल है। और जलीय विलयन में आयनित हो जाता है, it gets ionized in aqueous aqueous solution, यानी कि पानी के अंदर डालोगे तो ये आयनिज, आयन, आयन इसके अंदर आ जाते हैं, नेगेटिव या पॉजिटिव आयन जो होते हैं वो ऐसे इसी तरह से ये भी आयनित हो जाता है जब इसको पानी के अंदर अपन जल के विलयन में इसके इसको डालते हैं। तो तभी आप मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ।
कि खूब लोग क्या करते हैं, जो कुएँ वाले होते हैं, जो किसान लोग होते हैं फार्मर्स, वो कुएँ के अंदर जो लाइट वगैरह होती है उसको मोटर को चलाने के लिए, तो जब यूनिट सॉरी वो क्या वोल्टेज कम हो जाते हैं लाइट के, समझ पा रहे हो, लाइट डिम हो जाती है, तो कुछ लोग ऐसा करते भी हैं कि नमक को गीले, जो मिट्टी गीली होती है वो गीली मिट्टी करके उसमें नमक डालते हैं। तो ये एक मतलब क्योंकि ताकि वो आयोनाइज हो जाए, मतलब कि वहाँ उस लाइट के वोल्टेज बढ़ जाते हैं। ये एक सिंपल प्रैक्टिकल एग्जांपल बता रहा हूँ मैं आपको, लाइव एग्जांपल है, ठीक है। तो इस तरीके से, हालांकि आपको लिखना नहीं, मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो इस तरीके से आपको इसके सोडियम क्लोराइड कैसे बनता है क्या वगैरह नेचर के बारे में पता चल गया। दूसरी बात प्रॉपर्टीज इनके गुण के बारे में पता चल गया, इसके मतलब गुण पता चल गया, प्रॉपर्टीज। इसके बाद में इस कॉमन सॉल्ट के उपयोग क्या है, यूजेस। तो चार बातें ये, चार प्रॉपर्टीज और तीन चार इसके उपयोग यानी यूजेस अपन अब करने वाले हैं, ठीक है। अब इस Nacl के कुछ यूजेस हैं, तीन भी लिख दोगे, दो तीन याद कर लो, बहुत है। पहला, it is use in food as common salt. पता ही आपको कि खाने में नम कॉमन सॉल्ट या नमक के रूप में अपन इसको यूज़ करते हैं, यानी इसका उपयोग साधारण नमक के रूप में भोजन में किया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट, नॉर्मली अपन डेली यूज़ करते हैं, आपको बताइए। Second, it is used in food as preservatives, यानी कि खाद्य परिरक्षण में उपयोग करते हैं इसका। जो भोजन होता है उसका प्रिजर्वेटिव्स के रूप में, मतलब कि परिरक्षण के रूप में हम उसको नमक को यूज़ करते हैं, सीधी सी बात है। तीसरा, हिमीकरण मिश्रण बनाया जाता है। Freezing mixture is prepared by this. हिमीकरण जो जमने वाली चीज़ें होती है उस मिश्रण को तैयार किया जाता है इस नमक के द्वारा। और चौथा, एक बार याद हो, याद हो जाता है तो ये भी लिख देना कि NaOH यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड या फिर विरंजक चूर्ण, इसके बारे में पढ़ने वाले हैं अपन थोड़ी देर में। ब्लीचिंग जो पाउडर है उसके बारे में भी पढ़ लेंगे अपन। इन सबको बनाने में या फिर इन सबको बनाने में कच्चे पदार्थ के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है, यानी कि NaOH bleaching powder etcetera are formed by using. देखो एक बात बताऊँ मैं आपको, कच्चे पदार्थ के रूप में मतलब होता है रो रॉ मटेरियल, ठीक है, रॉ मटेरियल के रूप में इसको यूज़ किया जाता है। लेकिन मैं एक बात बताऊँ, कोई भी चीज़ बनाते हैं पर उसके पहले अपन को उसका कच्चा माल बनाने की ज़रूरत होती है। कोई भी चीज़, ये जो मार्कर है ये भी, इसका भी रॉ मटेरियल लगता है इसके अंदर भी, यानी कि कोई भी चीज़ का रॉ मटेरियल, जैसे गेहूं का जो आटा होता है, समझ पा रहे हो, तो किसान जो गेहूं ला के देंगे, जैसे उससे अपन एक एग्जाम्पल लेता हूँ आपको कि बिस्किट है, एग्जाम्पल क्या आपने लिया, बिस्किट। अगर बिस्किट कैसे बनता है, किसान जैसे बिस्किट बनाने कोई फैक्ट्री है, ठीक है, किसान गेहूं देगा, किसान गेहूं देगा फैक्ट्री वाले को, ठीक है, और फैक्ट्री वाला गेहूं बनाएगा, तो फैक्ट्री सॉरी वो बिस्किट बनाएगा, तो फैक्ट्री वाले के लिए गेहूं वीट क्या हो गया, रॉ मटेरियल हो गया, यानी कच्चा माल हो गया। तो फैक्ट्री वाला कच्चा माल खरीदता है किसानों से, यानी गेहूं खरीदता है, और गेहूं को फिर आटा उसका बना के और उससे फिर बिस्किट तैयार करता है। तो ये कच्चा माल वो होता है जिससे कोई चीज़ बनाई जाती है। तो इससे जो इसका रॉ मटेरियल होता है ब्लीचिंग पाउडर का और NaOH का, वो नमक के नमक एक उसके कच्चे माल के रूप में या फिर एज ए रॉ मटेरियल के रूप में यूज़ होता है, ठीक है। तो तीन चार अगर आपको जो भी उपयोग याद रह जाते हैं वो आप लर्न कर लेना। अब नंबर टू लगाओ आप heading sodium hydroxide. Sodium hydroxide का मतलब NaOH, इसका अपने दैनिक लाइफ में या फिर नॉर्मल लाइफ में हमारे क्या यूज़ है, ठीक है। सबसे पहले इसके बारे में जानो। कास्टिक सोडा का नाम सुना होगा, NaOH यानी sodium hydroxide, it is also called caustic soda, यानी कि इसे कास्टिक सोडा भी कहते हैं। वो तो था हमारा जो Nacl था, वो तो कॉमन सॉल्ट यानी कि साधारण नमक, ये भी वन वन मार्क्स में आते हैं। एग्जाम में क्या क्वेश्चन आता है, ऐसे चार ऑप्शन आएंगे, इधर Nacl, NaOH, इधर साइड में नाम रहेंगे कास्टिक सोडा, कॉमन सॉल्ट, ठीक है। तो उसको पर हमको मैच द फॉलोइंग वाले क्वेश्चन में आ जाते हैं। तो इसलिए इनके जो नाम है, इनको क्या दूसरे नाम से जाना जाता है, उस पर भी आपको पूरा जोर से समझना है, ठीक है। दूसरी बात है उसको कैसे तैयार किया था, इसको कैसे तैयार करते हैं, ये भी बात अपने पढ़ी थी यहाँ पर। तो इंडस्ट्रियली अपन देखें इसको, यानी औद्योगिक स्तर पर अपन इसको देखें तो sodium hydroxide is produced by the electrolysis of sodium chloride, यानी कि इसके अंदर सोडियम क्लोराइड यानी Nacl का यूज है इसको बनाने में, यानी कि औद्योगिक स्तर पर सोडियम हाइड्रोक्साइड का उत्पादन सोडियम क्लोराइड के विद्युत अपघटन करके ही प्राप्त किया जाता है, समझ पा रहे हो, ध्यान रखना। तीसरा, इसमें आपने देखा होगा प्लस माइनस कैथोड एनोड अपन ने पढ़े थे, ठीक है। कैथोड एनोड का मतलब यही है, छोटी क्लास में आपने पढ़ा होगा कैथोड एनोड, नाइन्थ पढ़ा होगा, यानी कि इसमें एनोड पर तो होता है क्लोरीन और कैथोड पर होता है हाइड्रोजन गैस बनती है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। It is chlorine gas is formed at anode, यानी कि एनोड पर तो बनती है क्लोरीन गैस, ठीक है, ओके। और कैथोड पर यानी कि hydrogen gas at cathode, cathode बनती है हाइड्रोजन गैस, ठीक है। ये तो तीन चार बातें जो इसके बारे में हैं। अब इसके क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, सेम डिटो वैसा ही, फिर इसके यूजेस यानी कि गुण। तो चार चार गुण मैंने आपको लिखवा दिए, अगर आप तीन तीन भी याद कर लेते हो तो सफिशिएंट है, <clears throat> ठीक है। यह श्वेत चिकना ठोस पदार्थ है, ठीक है, यह श्वेत चिकना ठोस पदार्थ है, it is a white sleek substance, sleek substance है ये वाइट कलर का। दूसरा, इसका गलनांक पाँच सौ इक्यानवे यानी 591 केल्विन, इसका melting point, it melting point is 591 kelvin. तीसरी बात, जल में शीघ्र विलय हो जाता है, यानी कि it easily get dissolve in water. It is strong base, ये प्रबल क्षार है। ऐसे नोट्स कौन बताएगा आपको, बिल्कुल डिट्टो एग्जाम की लैंग्वेज में, कहाँ से क्या क्वेश्चन बनेगा, इसके अलावा कुछ आ ही नहीं सकता। अगर मैं जो नोट्स बना रहा हूँ आपको उसको साथ के साथ लर्न करते जा रहे हो तो आपको साइंस में कुछ नहीं पढ़ा, ना गाइड की जरूरत है ना किसी बुक की भी जरूरत है, सब कुछ यही है according to original RBSE book, समझ पा रहे हो, ठीक है। अब इसके यूजेस, ठीक है, यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड के क्या क्या उपयोग है। तो it is use in making soap, paper, silk industries, other chemicals, यानी कि इसका साबुन, कागज़, सिल्क उद्योग आदि आदि तथा अन्य रसायनों में भी, अदर केमिकल्स का मतलब अन्य रसायनों के निर्माण में अपन इसका बेसिकली उपयोग करते हैं। साबुन, इसी साबुन के अंदर सोडियम हाइड्रोक्साइड पड़ता है, ठीक है। साबुन हो चाहे वो कोई सा पेपर सिल्क इंडस्ट्री हो, कोई सी भी हो, ठीक है, या फिर केमिकल्स हो, बहुत सारी चीज़ों के अंदर इसका यूज़ है। दूसरा, बॉक्साइट का जो धातुक्रम है उसके उपयोग में, यानी कि it is use of metallurgy of bauxite, समझ पा रहे हो, या मेटाबॉलिक। तीसरा है पेट्रोलियम के शोधन में उपयोग किया जाता है, it is used in purification of petroleum, ठीक है, it is used in purification of petroleum, यानी कि पेट्रोलियम का जो शोधन है, भाई पेट्रोल को प्योर, प्योर कैसे करना है, पेट्रोल में बहुत शुद्धि होती है आपको पता है, समुद्र के अंदर से कैसे कैसे अपन टेक्निक से प्राप्त करते हैं, उनकी भी अलग अलग विधियाँ पढ़ा दूंगा कभी। तो उसका प्योरिफिकेशन करने के लिए अपन NaOH यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूज़ करते हैं। चौथा, वसा व तेलों के निर्माण में काम किया जाता है, काम में लिया जाता है, यानी it is use in formation of fats and oils. Fat oil के अंदर भी यूज, देखो सीधी सी बात है, जिसका साबुन वगैरह में यूज होता है बेसिकली उसका यूज ऑयल वगैरह में या फिर वसा फैट के अंदर बेसिकली होता है। तो ये चार यूज़ आपको वेरी इंपॉर्टेंट सोडियम हाइड्रोक्साइड के आपको लर्न करना है, ठीक है। हाँ, तो अपन हर वीडियो के साथ साथ में कुछ क्वेश्चन आंसर करते आ रहे हैं शुरू से स्टार्टिंग से, बहुत ज़बरदस्त नोट्स आपको ऐसे क्वेश्चन आंसर भी कोई प्रोवाइड नहीं करवाएगा जो मैं करवाता हूँ, इनको साथ के साथ लर्न करते रहना। तो उसी कंटिन्यू, उसको कंटिन्यू करते हुए दो अपन ने पिछले वीडियो बनाए थे Ph स्केल के, ज़बरदस्त वीडियो। उन Ph स्केल से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन थे आपकी ओरिजिनल बुक के पीछे जो थे वो मैं कुछ करवा देता हूँ। एक तो question number three, pH is negative logarithm of which ions, यानी कि pH किन आयनों की सांद्रता का ऋणात्मक लघुगणक होती है। तो मैंने आपको बताया था हाइड्रोजन का, ठीक है, वो हाइड्रोजन का ऋणात्मक लघुगणक होती है, मतलब हाइड्रोजन का नेगेटिव लॉगरिथम होती है, यानी कि H प्लस। समझ पा रहे हो, बहुत अच्छे से बता रहा Ph स्केल। चौथा question, which one is the pH of acidic solution. मैंने आपको बताया था pH, इसने कहा कि किसी अम्लीय विलयन की pH होती है। मैंने बताया था Ph स्केल के बारे में आपको कि BH, pH जो होती है वो जीरो से लेकर फोर्टीन तक होती है, ठीक है, मिड में सेवन होता है, सात पर बिल्कुल वो न्यूट्रल है, ना तो एसिड है ना बेस है, अम्लीय ना क्षारीय, उदासीन है। सात से कम यानी कि जीरो से लेकर सात के, सात के बीच जो भी वैल्यू होगी वो हमेशा एसिडिक यानी कि अम्लीय होगी, और सात से चौदह के बीच वो आपकी क्षारीय यानी कि बेसिक होगी, तो या फिर एल्कलाइन होगी। इसका मतलब ये हुआ कि इन चारों ऑप्शन में से अगर मैं देखूं तो D is the right answer, क्योंकि चार इसने पूछा एसिडिक अम्लीय, अम्लीय तो सात से कम होगा, सात न्यूट्रल है, ये क्षारीय बेसिक है, ये भी बेसिक है क्योंकि ये फोर्टीन तक है, सात के ऊपर है, समझ पा रहे हो। पांचवा क्वेश्चन आपका, in our stomach digestion of food occurs in which medium. ये बात बहुत अच्छी है कि हमारे उदर में, मतलब हमारे स्टमक में जो भोजन की पाचन क्रिया वो किस माध्यम में होती है, उसका मीडियम क्या होता है। एसिडिक होता है क्या? यस, यानी कि अम्लीय भी होता है। इसके बाद में छठा क्वेश्चन देखो, इन हाँ ये अच्छा क्वेश्चन है, डिफरेंट है, हालांकि पीएच का नहीं है लेकिन फिर भी काम आएगा, अपने कर चुके अपन ऐसा question. In making fire extinguisher which substance is called, अग्निशामक जो यंत्र होता है, ठीक है, वो अग्निशामक यंत्र बनाने में निम्न पदार्थ का प्रयोग किया जाता है। चार ऑप्शन आपके पास है, तो सीधा सीधा आपको लर्न कर लेना है इसको, ज़्यादा आपका लेवल नहीं है। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को अग्निशामक यंत्र के अंदर यूज किया जाता है, बस बहुत इंपॉर्टेंट बात है। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, फॉर्मूला चाहते हो लिख देता हूँ, सोडियम हाइड्रोजन और कार्बोनेट NaHCO3, ठीक है। हालांकि फॉर्मूले की जरूरत नहीं है, लेकिन क्योंकि लिखवा चुका मैं ये बात है, फिर भी सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट इसका अग्निशामक यंत्र के अंदर प्रयोग किया जाता है, ठीक है, NaHCO3। इसके बाद में बात करूं 17 की, पीएच में P एवं H किसको सूचित करते हैं? In pH what P and H indicates, मैंने लिखवाया था। P का मतलब पावर, शक्ति, H का मतलब हाइड्रोजन, लिखवाया था ना, बस वो इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये पता चलना चाहिए कि एग्जाम में क्वेश्चन किस फॉर्म में आते हैं, ठीक है, इसलिए मैं लिखवाता हूँ, साथ के साथ नोट्स बनाना। एक अठारहवां है, हमारे उदर में उत्पन्न अत्यधिक अम्लता से राहत पाने के लिए क्या उपचार लेंगे, यानी कि which treatment we would we take to get relief from excess acidity produced in stomach. मैंने आपको लिखवाया था M G O H two, magnesium hydroxide, milk of magnesia, milk of magnesia, उसका बिल्कुल यहाँ लेंगे तो हमारे स्टमक में रिलीफ यानी आराम मिलेगा, तो वो वो भी लिखवा चुका मैं। तो इस तरीके से काफ़ी इंपॉर्टेंट है वीडियो आज का, साथ के साथ नोट्स बनाते रहो, साथ के साथ लर्न करते रहो, ठीक है। मिलते हैं नए वीडियो के साथ जिसमें और अपन दो तीन यूजेस और पढ़ने वाले हैं, ठीक है। जब तक पढ़ते रहो, ओके।